अलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ तो फ्रेंट्स अभी हम लोग जा रहे हैं बैनाचिती मार्केट और यह दुरगापूर का एक बहुत ही बड़ा मार्केट है जो जो दुरगापूर क्यों को पता ही होगा बैनाचिती मार्केट के बारे मैं तो वही मैं जा रहे हूं मुझे चोटा बेटा के लिए कुछ खिलोना खरीदना है और मुझे भी कुछ खरीदना है तो इसलिए जा रहे हूं तो फ्रेंट्स आप लोग भी मेरे साथ चलिए और अभी हम लोग जाएंगे मेरा बड़ा बेटा नहीं जाएगा उसका ट्यूशन है और मेरा छोटा बेटा मैं और मून जाएंगे तो हम लोग की जाएंगे और मेरा हस्बेंट तो चलिए चलते हैं तो फ्रेंट्स अभी हम लोग जा रहे हैं और बेटा आप लोगों को हाई कह रहा है और क्यूंकि बेटा नहीं जाएगा तो इसलिए वो वीडियो में बार बार आ रहा है और मेरे हस्बेंट को भी मैंने कहा हाई कहने के लिए तो तब ही वो हाई कह रहा है वो खुद से तो न लास्ट में दिखाऊंगी तो मैं अभी मार्केट में जल्दी जल्दी खरीद लेती हूं और घर जाके फिर आप लोगों को दिखाती हूं मैंने मार्केट में क्या-क्या खरीदा है तो आप लोग वीडियो देखते रहिए लास्ट का लोगों है तो आप display हूं में में जल्दी जल्दी खरीद लें अगाएों है spell झाल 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 तो फ्रेंड्स अभी मैं बैनाचित्ती सबजी मंडी में हूँ और मेरे हजबेंड अभी सबजी खरीदने के लिए गये हुए हैं और मैं अभी गाड़ी के सामने ही खड़ा हूँ और मून भी है तो वही हम लोग थोड़ा वीडियो बना रहे हैं मेरे हजबेंड भी अभी आ गये हैं तो मैं अभी घर चली जाओंगी तो चलिए घर चलके बात करते हैं तो फ्रेंड्स अभी मैं घर आ गई हूँ और ये देखिए ये स्टेंपर्स बॉल मैंने मेरे बड़ा के लिए खरिदा है और ये ब्लॉग मैंने चोटा बेटा के लिए खरीदा है और ये देखिए ये बॉल मैंने चोटा बेटा के लिए खरीदा है जो वो छीन के लिए गया है और ये मेरे लिए कुछ समान खरीदा है और ये ग्लू गन का स्टीक है ग्लू स्टीक इसी को मैंने दो खरीदा है और ये इच मुझे 10 रुपीज मिला है और ये मैंने कुछ नेट के कपड़े खरीदा है सारे ही ऐलग ऐलग कप्ड़ा है मतलब ऐलग अलग कलर का है और यह मैंने 5 color दूंसका मैं कुछ बनाओंगी जो की मैं आगे आप लोगों को वीडियो में दिखाओंगी और यह मैंने halfmütel करके खरिदया है और यह फाइब कलर खरीदा है और इसका मैं क्या बनाती हूँ वो मैं वीडियो में सेयर करूंगे आप लोगों के साथ और यह मैं एक फेबी क्वीक खरीदी हूँ और यहां पर मैंने कुछ मीरर्स भी खरीदे हैं तो यह देखिए फ्रेंड्स अभी मैंने सारी ब्लॉक्स निकाल दिये हैं और मेरा चोटा बेटा का खिलोना मेरा बड़ा बेटा भी खेल रहा है उसको यह सब खेलना बहुत ही पसंद है तो वही अभी बैट गया है खेलने के लिए तो यह देखिए और चोटा बेटा भी बैट गया है खेलने के लिए और चोटा बेटा तो आज बहुत ही खुश हो गया है क्यूंकि उसको इतना सारा खिलोना एक साथ मिल गया है और जब वो हुआ था ना उसके कुछी दिन बाद ही वही 20 दिन-21 दिन बाद ही लोकडाउन ह हो गया था तो इसलिए उसको ज्यादा खिलोना नहीं मिला था तो बीच में दो बार ही खिलोना मिला था और अभी यह दो मिला है तो वह बहुत ही ज्यादा खुश हो गया है हुआ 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 है यह देखिए फ्रेंड्स यह मैंने कुछ कप्स खरीदे हैं और मैंने एक ग्लास जार वीथ ट्रे खरीदा है तो वह मैं ओपन करके दिखाती हूँ यह देखने में कफी अच्छा लग रहा है और इसका सेट आप 5 है यह और 170 ml का है और यह सेगो कंपनी का है तो देखिए फ्रेंड्स प्रेंड्स यह ग्लास जार है और यह मैंने टू फिप्टी रुपीज में लिया हुआ है इसका दो जार है और इस तरह का इसका लीड है और इसका एक ट्रे भी है इसी तरह का मेरा सिरामिक का जार भी है जो salt वगरा रखने के लिए लेकिन ये glass का है वो सिरामिक का है ये वो भी मैंने आप लोगों के साथ सियर किया हुआ है और ये मुझे देखने में काफी अच्छा लगा तो इसी लिए इसको मैंने लिया हुआ ह और आगे आप लोग कॉमेंट में बताइए का आप लोगों को ये कैसा लगा और ये जो cups है ना friends ये टूट गया है ये मेरा पहले का cup है जिसको मैंने आप लोगों के साथ सियर किया हुआ था जब खरीदी थी मैं तो वो टूट गया था तो इसी लिए मैंने और भी cups खरीद में मिला है और ये मेरे husband के लिए मैं ली हूँ और moon के लिए एक और मेरे लिए एक ली हूँ तो ये आप लोग बताइएगा जरूर ये cups आप लोगों को कैसा लगा और ये glass jar आप लोगों को कैसा लगा तो वो भी मुझे comment करके जरूर बताइएगा तो friends अगर आप लोगों को मेरा आज क्या ये वीडियो पसंद आए तो like, share, comment and subscribe जरूर कीजिए और मैं मिलती हूँ मेरे next वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छे रहिए, bye bye friends